उद्धव ठाकरे के बाद अब शरद पवार भी कांग्रेस सांसद राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल नहीं होने वाले हैं। महाराष्ट्र में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का आज तीसरा दिन है। शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे गुट से राहुल की यात्रा में उद्धव ठाकरे गुट से आदित्य ठाकरे शामिल होंगे और शरद पवार की पार्टी एनसीपी से महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल, सांसद सुप्रिया सुले, जितेंद्र आव्हाड, राजेश टोपे शामिल होंगे। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा सोमवार की रात महाराष्ट्र में दाखिल हुई। नांदेड़ के देगलूर में उनका भव्य स्वागत किया गया। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के महाराष्ट्र पहुंचते ही राज्य के कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं में उत्साह की नई लहर दौड़ गई। कांग्रेस के कई बड़े नेता इस यात्रा में शामिल हो रहे हैं। इसी तरह महाराष्ट्र में कांग्रेस पार्टी के सहयोगी दल एनसीपी के चार बड़े नेता इस यात्रा से जुड़ी सभा में कल शामिल होने जा रहे हैं। पहले यह कहा गया था कि इस सभा को शरद पवार भी संबोधित कर सकते हैं, लेकिन अब उनकी बेटी और सांसद सुप्रिया सुले ने यह जानकारी दी है कि स्वास्थ्य कारणों से वो इस सभा में मौजूद नहीं होंगे। एक मराठी न्यूज चैनल से बात करते हुए सुप्रिया सुले ने कहा कि शरद पवार की तबीयत में उम्मीद के हिसाब से बेहतरी नहीं दिखाई दे रही है, इसीलिए शरद पवार खुद इस सभा में शामिल नहीं होंगे, लेकिन एनसीपी के अन्य अहम नेता कल जरूर इस यात्रा में शामिल होंगे। एनसीपी के चार बड़े नेताओं के अलावा राजेंद्र शिंगणे बुल्ढाना से, हिंगोली से रोहित पवार भी शामिल होने वाले हैं। राहुल गांधी की कल की सभा में शरद पवार भले ही शामिल ना हो, लेकिन 11 नवंबर की सभा में वो जरूर शामिल होंगे। ये कांग्रेस नेता और पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अशोक चव्हाण ने स्पष्ट किया है। आपको बता दें, शरद पवार से पहले ही ये बात साफ हो गई है कि उद्धव ठाकरे भी सभा और व्यस्त कार्यक्रमों की वजह से भारत जोड़ो यात्रा में शामिल नहीं होने वाले हैं। उनके गुट से उनके बेटे और विधायक आदित्य ठाकरे राहुल का साथ देंगे। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा महाराष्ट्र के नांदेड़, हिंगोली, वाशिम, अकोला और बुल्ढाना इन पांच जिलों में तीन सौ चौरासी किलोमीटर की यात्रा कर रही है। राहुल गांधी पूरे भारत में कुल 3500 किलोमीटर की यात्रा करने वाले हैं। हालांकि इस यात्रा में अगर शरद पवार शामिल होते तो जाहिर सी बात है इसका लाभ महाविकास आघाड़ी को काफी ज्यादा होता, क्योंकि शरद पवार को महाराष्ट्र में ऐसी यात्राओं का अनुभव है, वो अच्छे से जानते हैं कि ऐसी यात्राओं के जरिए आम लोगों को कैसे साथ में जोड़ा जाता है। वैसे इस यात्रा में भले ही पवार राहुल गांधी के साथ नहीं चलेंगे, लेकिन एनसीपी की सारी मशीनरी राहुल गांधी की इस यात्रा में पूरी तरह सक्रिय नजर आएगी। साथ ही ऐसे में शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे की तरफ से भी आदित्य ठाकरे को राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए भेजा जा रहा है। इस यात्रा में न तो शरद पवार हैं न उद्धव ठाकरे शामिल हो रहे हैं। महाराष्ट्र के बड़े चेहरे माने जा रहे थे और इनके साथ में आने से राहुल गांधी की यात्रा को एक नया बूस्टअप मिलता। राहुल की यात्रा के समय में उनके गठबंधन के दो बड़े नेता राहुल के साथ दिखाई नहीं देंगे। एक बीमारी की वजह से स्वास्थ्य कारण दोनों के ही बताए जा रहे हैं। हालांकि माना जा रहा है कि शरद पवार 11 नवंबर को राहुल गांधी के साथ एक जनसभा को संबोधित कर सकते हैं। हालांकि जैसे ही पता चला कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शरद पवार और उद्धव ठाकरे शामिल नहीं होंगे, इसके बाद विरोधियों को राहुल गांधी पर निशाना साधने का मौका मिल गया। विरोधियों ने कहना शुरू कर दिया कि राहुल गांधी के साथ खुद उनके गठबंधन के नेता नहीं चलना चाहते और राहुल गांधी भारत को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। पहले राहुल गांधी को अपने घटक दलों को जोड़ना चाहिए, उसके बाद वो भारत जोड़ने का प्रयास करें। हालांकि इतना तो है कि राहुल गांधी के साथ भले ही कोई नेता या दल न रहे या ना रहे, लेकिन एक बात तय है कि राहुल गांधी अपनी इस यात्रा से विरोधियों को बेचैन जरूर करते दिखाई दे रहे हैं। यही कारण है कि इन दिनों उनके विरोधी उनकी यात्रा को लेकर कई ऐसे बयान दे रहे हैं जो बौखलाहट दिखाते हैं। फिलहाल राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि अगर राहुल गांधी के साथ उद्धव ठाकरे और शरद पवार यात्रा में शामिल होते तो शायद महाराष्ट्र का सियासी माहौल एमवीए के पक्ष में और ज्यादा मजबूत होता।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।